नेशनल हेराल्ड केस में जैसे जैसे ईडी की जांच बढ़ रही है, वैसे वैसे ये आशंका बढ़ रही है कि सोनिया-राहुल गिरफ्तार भी हो सकते हैं। 75 साल की उम्र में बीमार सोनिया गांधी राहुल गांधी को ईडी पूछताछ के लिए कई बार बुला चुकी है। शिकंजा कस रहा है, गिरफ्तारी जैसी अनहोनी से इनकार नहीं किया जा सकता। वैसे भी सोनिया गांधी जब से भारत आई तब से कुछ ना कुछ अनहोनी झेल रही हैं। देखिए, राजीव गांधी से मिलने से लेकर 22 साल तक कांग्रेस अध्यक्ष बने रहने तक कैसे कैसे टर्निंग प्वाइंट आते रहे सोनिया गांधी की लाइफ में, बताएँगे आपको इस रिपोर्ट में। आप देख रहे हैं News Tak, मैं हूँ निधि तनेजा। सोनिया की जिंदगी में पहला टर्निंग पॉइंट तब आया जब वो इटली से पढ़ाई के लिए कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी पहुँची। 1965 की बात है जब राजीव गांधी भी पढ़ाई के लिए कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी के ट्रिनिटी कॉलेज पहुँचे थे। सोनिया कैम्ब्रिज के लिनॉक्स कुक स्कूल में अंग्रेजी सीखने के लिए आई थी। कैम्ब्रिज की मुलाकातें प्यार में बदली और प्यार शादी तक पहुँचा। तीन साल के प्यार के बाद इंदिरा गांधी ने दोनों की शादी करा दी। 25 फरवरी 1968 में दिल्ली में राजीव गांधी सोनिया की शादी हुई। इटली की सोनिया भारत की बहुरानी बन गई। तब राजीव की राजनीति से दूर दूर तक वास्ता नहीं था, लेकिन इंदिरा गांधी फुल टाइम राजनीति में थी। सोनिया का परिवार शादी से सहमत नहीं था। उनका कन्यादान अमिताभ बच्चन के माता-पिता ने किया था। इंदिरा गांधी की राजनीतिक विरासत को राजीव गांधी ने संभाला था। 1991 में राजीव गांधी की हत्या के बाद सोनिया की जिंदगी हमेशा के लिए बदल गई। पांच छह साल तक तो उन्होंने खुद को राजनीति से दूर रखा, लेकिन पार्टी और परिवार की विरासत के लिए राजनीति में आना ही पड़ा। एक बार राजनीति में आई तो आज तक उसी पार्टी, उसी परिवार की विरासत को संभाला हुआ है। 1991 में राजीव गांधी की हत्या के बाद वो बैकग्राउंड में चली गई, लेकिन कांग्रेस पर वर्चस्व की लड़ाई चलती रही। नरसिम्हा राव पीएम थे, लेकिन सोनिया गांधी से बनती नहीं थी। नरसिम्हा राव के बाद सीताराम केसरी कांग्रेस अध्यक्ष बने, लेकिन वो भी सोनिया गांधी को आँखें दिखाने लगे। राजीव गांधी के बाद दोनों से सोनिया को धोखा ही मिला। राजनीति में आने का बोल्ड फैसला सोनिया के सामने सवाल था, या तो अपनी आँखों के सामने हाथ से कांग्रेस को निकलता देख या राजनीति में उतरकर पार्टी बचाएँ। सोनिया ने बोल्ड डिसीजन लिया, राजनीति में आई, पार्टी संभाली और सचमुच चार पांच साल में कांग्रेस वाजपेयी लहर को पछाड़ते हुए सत्ता में लौट आई। उन्नीस सौ इक्यानवे में राजीव गांधी की हत्या के बाद सबकी नजरें सोनिया गांधी पर टिकी थी। तब सोनिया ने पार्टी में सक्रिय होने से मना कर दिया। पांच छह साल तक वो बिना किसी राजनीतिक प्रोफाइल के रही। 1997 में कोलकाता अधिवेशन में उन्होंने कांग्रेस की प्राथमिकता सदस्यता ली। तब जाकर सर्वसम्मति से 14 मार्च 1998 को धूमधाम से कांग्रेस अध्यक्ष पद पर उनकी ताजपोशी हुई।
राजीव गांधी के बाद भी कांग्रेस सत्ता में तो रही, लेकिन पार्टी अंदरूनी कलह और अनिश्चितता की चपेट में थी। राहुल प्रियंका छोटे थे और नॉन गांधी लीडरशिप परिवार पर भारी पड़ रही थी। तब सोनिया गांधी ने 14 मार्च उन्नीस सौ अट्ठानवे को पार्टी की कमान संभाली। तब कांग्रेस की हालत अभी से कुछ ही बेहतर स्थिति में थी। मध्य प्रदेश, ओडिशा, मिजोरम, नागालैंड में भी में ही कांग्रेस सत्ता में रह गई थी। 17 अप्रैल 1999 को सिर्फ एक वोट से वाजपेयी सरकार गिर गई थी। सोनिया गांधी ने 21 अप्रैल को राष्ट्रपति के आर नारायणन से मुलाकात कर सरकार बनाने का दावा पेश कर दिया। राष्ट्रपति भवन की प्रेस कॉन्फ्रेंस में बिना सहयोगियों को भरोसे के लिए ऐलान कर दिया कि हमारे पास 272 का आंकड़ा है। इसका मुलायम सिंह यादव ने बुरा मान लिया, कांग्रेस को समर्थन नहीं दिया। सपा और लेफ्ट के सहयोग से पहली बार सरकार बनाने का सोनिया का मंसूबा टूट गया। कांग्रेस ने लंबे वक्त तक चुनावी असफलताएं झेली। लंबे समय इस असमंजस में भी रही कि गठबंधन करना है या नहीं। सोनिया गांधी के समय ही कांग्रेस यूपीए की छतरी के नीचे आई। बीजेपी के खिलाफ क्षेत्रीय पार्टियों के साथ गठबंधन का सोनिया का प्रयोग शानदार था। 2004 में वाजपेयी के इंडिया शाइनिंग वाले दौर में यूपीए ने बीजेपी एनडीए को हरा दिया। सोनिया गांधी के कांग्रेस अध्यक्ष बनने तक विदेशी मूल वाला विवाद कहीं नहीं था। अचानक शरद पवार, पीएस संगमा, तारिक अनवर को बर्दाश्त नहीं होने लगा कि विदेशी मूल की सोनिया अध्यक्ष बने। इसी मुद्दे पर तीनों ने बगावत करके कांग्रेस छोड़कर एनसीपी बना ली। इसके बाद तो विदेशी मूल का मुद्दा सोनिया गांधी के लिए कांटा बन गया। विदेशी मूल पर सोनिया गांधी को अगला कांटा चुभोया सुषमा स्वराज। 2004 में कांग्रेस लेड सरकार बनने जा रही थी। बिल्कुल तय था कि इटली में जन्मी विदेशी मूल की सोनिया गांधी प्रधानमंत्री बनेंगी। सुषमा स्वराज ने कसम खा ली थी कि अगर सोनिया गांधी पीएम बनती हैं तो वो सिर मुंडवा लेंगी, सफेद साड़ी पहनेंगी, जमीन पर सोएंगी और सूखे चने खाएंगी। सोनिया ने प्रधानमंत्री बनने का इरादा हमेशा के लिए त्याग दिया। संविधान ने सोनिया गांधी को प्रधानमंत्री बनने से नहीं रोका, राजनीति ने रोका। विदेशी मूल की होकर भी सोनिया गांधी के पास सारे भारतीय नागरिक वाले अधिकार हैं। वो 1998 से लगातार चुनाव जीतकर सांसद बनी हुई हैं। यहां तक कि यूपीए सरकार में सरकार को सलाह देने वाली नेशनल एडवाइजरी काउंसिल का सरकारी अध्यक्ष पद भी संभाला।
देश के जाने माने इकोनॉमिस्ट, पूर्व आरबीआई गवर्नर, पूर्व वित्त मंत्री मनमोहन सिंह सोनिया गांधी के लिए लकी साबित हुए। मनमोहन सिंह को नरसिम्हा राव राजनीति में लाए थे। सोनिया और नरसिम्हा राव में पटती नहीं थी। तब भी सोनिया गांधी ने मनमोहन सिंह पर भरोसा जताया। 2009 में सोनिया ने मनमोहन सिंह को पीएम प्रोजेक्ट करके चुनाव लड़ा। सोनिया का फैसला सही था। 2004 से 2014 तक मनमोहन के नाम और चेहरे पर ही कांग्रेस राजसुख भोगती रही। तब तक सोनिया गांधी नरेंद्र मोदी के बीच सीधा कोई बैर नहीं था, जब तक सोनिया ने मोदी को मौत का सौदागर कहकर नहीं पुकारा था। 2007 के गुजरात विधानसभा चुनाव में गुजरात दंगों को लेकर सोनिया ने बयान दिया था कि मोदी की इमेज खराब होगी, कांग्रेस को फायदा मिलेगा। सोनिया का बयान बैकफायर कर गया। कांग्रेस गुजरात में तो हारी ही, आज तक बीजेपी कांग्रेस के खिलाफ सोनिया के बयान का इस्तेमाल करती है। 2014 में मणिशंकर अय्यर ने जोश में आकर मोदी को चाय वाला बोला था।
बिल्कुल नहीं, मैं आपको वायदा करता हूं, वायदा करता हूं कि इस 21वीं सदी में नरेंद्र मोदी कभी भी देश के प्रधानमंत्री नहीं बनेंगे, नहीं बनेंगे, नहीं बनेंगे। लेकिन यहां आकर चाय का वितरण करना चाहते हैं तो हम उनके लिए कुछ जगह बना रखते हैं।
अपमान के इरादे से दिए गए इस बयान से कांग्रेस और मोदी दोनों की किस्मत पलट गई। मोदी और बीजेपी चाय वाला को कैंपेन बनाकर चुनाव में गए। चुनाव में मोदी की बम्पर जीत हुई और कांग्रेस की बम्पर हार। चाय वाला अटैक को आज तक मोदी गहना बनाए हुए है और कांग्रेस के पास इसकी कोई काट नहीं है। अपने जीवन में सोनिया ने बहुत उतार चढ़ाव देखे, हर मुश्किल हालात से उबर गई, लेकिन बेटे राहुल गांधी वाली समस्या बनी हुई है। 2017 में सोनिया ने कांग्रेस अध्यक्ष पद राहुल को सौंपा था, लेकिन राहुल के नेतृत्व में कांग्रेस लगातार हार रही थी। राहुल गांधी परिवार की विरासत वाली सीट अमेठी तक नहीं बचा पाए। आज होकर उन्होंने 2019 में कांग्रेस अध्यक्ष पद छोड़ दिया, लेकिन राहुल, सोनिया, कांग्रेस तीनों की किस्मत दांव पर लगी है। राहुल गांधी हिट नहीं हुए तो सोनिया ने बेटी प्रियंका गांधी की पॉलिटिकल लॉन्चिंग की। बरसों की हाना के बाद प्रियंका ने यूपी चुनाव की बागडोर संभाली, लेकिन वो भी फेल हुई। राहुल प्रियंका दोनों पार्टी में हैं, पार्टी को बचाने और आगे ले जाने के लिए लड़ रहे हैं, लेकिन मोदी लहर में दोनों का मिशन लगातार फेल हो रहा है। रॉबर्ट वाड्रा से प्रियंका गांधी की शादी से भी सोनिया गांधी को कम नहीं झेलना पड़ा। रॉबर्ट वाड्रा राजनीति से दूर रहे, लेकिन बीजेपी के रडार पर आ गए। बीजेपी ने वाड्रा पर करप्शन के इतने विवाद ढूंढ निकाले कि वाड्रा भी ईडी की चपेट में आ गए। डीएलएफ के जमीन सौदे से लेकर लंदन में प्रॉपर्टी तक वाड्रा विवादों में फंसे हैं और उनकी फाइल ईडी में पेंडिंग है।
राहुल गांधी 2017 से 2019 तक कांग्रेस अध्यक्ष रहे, लेकिन हार और अंतर्कलह से उबकर उन्होंने इस्तीफा दे दिया। कांग्रेस आज तक नया अध्यक्ष नहीं ढूंढ पाई। मजबूरन सोनिया को ही पार्टी की कमान संभालनी पड़ी। अगस्त 2019 से सोनिया ही कांग्रेस की अंतरिम अध्यक्ष हैं। सोनिया गांधी सबसे लंबे समय तक कांग्रेस अध्यक्ष पद संभालने वाली नेता हैं। 22 साल से कांग्रेस के अध्यक्ष हैं। जवाहरलाल नेहरू, इंदिरा गांधी, राजीव गांधी, राहुल गांधी सबने मिलकर 21 साल तक कांग्रेस की कमान संभाली। सोनिया अब तक के सबसे बड़े खतरे का सामना कर रही हैं। खतरा है जेल जाने का। नेशनल हेराल्ड केस में ईडी की जांच तेजी से सोनिया राहुल की ओर बढ़ रही है। मां बेटे से ईडी ने 60 घंटे से ज्यादा की पूछताछ कर ली है। यंग इंडिया कंपनी में ताला लग चुका है। आशंका जताई जा रही है कि ईडी इन दोनों की गिरफ्तारी भी कर सकती है। ये सच है या आशंका, अभी कोई नहीं जानता। इस वीडियो पर आपकी क्या है राय, कमेंट्स में लिखकर जरूर बताएं और देखते रहिए News Tak.